हेलो दोस्तो आज की इस वडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन पर यह जो मैसेज का एप्लिकेशन होता है उसमें अगर आपके फोन में कोई भी मैसेज आता है तो वो जो है लॉक स्क्रीन पर जो है दिखाई नहीं देता है यानि कि जब आपका फोन यहां पर लॉक रहता है तो वहां पर जो मैसेज आता है वो जो है आपके फोन के नोटिफिकेशन पर यहां पर सोन नहीं करता है यानि कि जब आपका फोन यहां पर लॉक रहेगा तो वो मैसेज जो है यहां पर सोन नहीं करता है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पर solve करनी के लिए आपको यहां पर सबसे पहले अपने phone में setting को open कर लेना है आप लोग यहां पर setting को open करिए उसके बाद यहां पर आपको application को option आ जाएगा यहां पर आप लोग click करिए उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको system app setting को option आता है तो फिर यहाँ पे आपको क्लिक करना है यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको messaging का option आ जाएगा तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहां पर आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो अब यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको यह जो एडिक्शनल सेटिंग ओप्शन आता है हाँ यहां पर आप देख सकते हैं डिक्शनल सेटिंग ओप्शन आ रहा है वहां पर आपको क्लिक करना है यहां प आपको so message on locked screen को option आ रहे है तो आपकी phone में इस तरीके से disable रहेगा तो आपको यहाँ पर उसको click करके इस तरीके से enable कर देना है तो जैसे आप लोग दोस्तो इस वाले option को अपने phone पर enable करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर जो भी message आएगा तो अगर आपको phone यहाँ पर lock रहेग तो उसके बाद भी आपको यहाँ पर जो है lock screen पर जो message का notification है वो यहाँ पर आपको दिखाई देने लगेगा तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग इस problem को solve कर सकते हैं